देखे 4.15 कह क्या रहा है कहते हैं एक magnetic field आप 100 gauss क्या given है आपको देखे बेरी आदत मैं question को full नहीं पढ़ता हूं तब पहले आप given लिखना शुरू कर दीजिए फुरिश्टाप लिखना जाईए magnetic field कितना दिया हुआ है 100 gauss gauss बुले तो 10 power minus 4 tesla बुले तो 10 power minus 2 tesla यह magnetic field दिया हुआ है magnetic field of 100 gauss is required इस यह required है which is the uniform in the region of the linear dimension due to about 10 cm linear dimension about 10 cm देखे द्यान से पुरा अभी इसको नहीं लिख रहे है linear dimension of 10 cm पर इसको L माल लेते है अभी इसका मतलब क्या रिकर ला बता रहे है 10 cm बोले तो 0.1 meter आपने का 10 power नहीं लिखा रहे है छोटी value उसमें का 10 power लिख दें बुची वर का तो value है the maximum current carrying capacity in a given coil a virus 15 ampere 15 ampere is not the current in the coil उन्होंने कहा current की जो capacity है जितनी उसमें flow हम कर सकते हैं वो 15 ampere है यानि जो i max जो हो सकती है possible i max possible i max जो है वो 15 ampere है flow हो सकती है यानि आप कह सकते हैं कि इतने current की उसकी bearing capacity है इससे ज़्यादा current व बियर नहीं कर सकती है and the most thousand turns per meter और most जो है number of turns per meter जो n maximum हो सकता है वो thousand हो सकता है हो सकता है per meter per meter हो सकता है ठीक है यानि कि 10 cm range को linear magnetic field देता है अब बता रहे हैं आपने देखा होगा solenide में क्या होता है बीच में magnetic field ऐसे होता है linear नहीं होता है और corner आगे magnetic field मुड़ जाता है तो जहां था कि linear रहता है वो जो distance है 10 cm है अब उस 10 cm के अंदर आपको coil बनानी है अब coil बनाने के लिए क्लिए क्या होता है कि अधिक सधिक 1000 turn उसमें आप दे सकते हैं पर मीटर ठीक है उससे ज्यादा जगे नहीं है जो coil है जो wire है उसकी कुछ मोटाई होगी ना तो कैसे उसको लपेटेंगे आप जातर की ठीक है तो यह कह रहे हैं कि suggest some appropriate design particulars of solenite for required purpose assume that core is not ferromagnetic आप जानते हैं उसके बारे में भी हम बात करते हैं कहते हैं कि हमारा purpose यह है कि यह coil कर सकती है इतना ठीक है तो हम अपने purpose को solve करने के लिए कैसी कैसा solenite बना सकते हैं कैसा बनाएं तो देखे जानते हैं magnetic field solenite में क्या formula होता वी is equal to mu not ni यह जो n और i है ना यह value given नहीं है यह हो सकती वाली value है तो हम n i का multiply निकालने जा रहे हैं तो जब यहां से n into i निकालेंगे तो कितना आएगा b upon mu not तो जब b की value रखी हमने 10 power minus 2 tesla और mu not की क्या value होती है 4 pi 4 into pi बोले तो 3.14 10 power minus 7 जब इसको हमने calculate किया तो value approximate आएगी कितनी value आ रहे एप्रॉक्समेट है हा लग बग आ रही है 7955 करीब आ रही है अलग अलग भुक में आ रहे approximate value है 79 approximate equal to 8000 आ रही है 8000 value आने चाहिए तो 8000 आने का मतलब क्या होता है भाई current को आप 10 ampere कर दीजे number of terms 800 कर दीजे उस square में जो current की value लिजे वो कितनी कर दीजेगा मतलब number of terms 800 कर दीजे 800 कर दीजे 800 कर दीजे और current कितनी कर दीजे आप 10 ampere कर दीजे तब भी तोनों का product कितना आएगा 8000 आएगा तो इस पकार से हम solidarity बना सकते हैं या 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 हम आई निकाले आई कितना आएगा तक्रीबन 8000 अपान number of terms कितना है एक हजार यानि कि 8 ampere की current flow करते हैं यह approximate value लिखी है आप इसको calculate approximate value नहीं करेंगे यह 795 ही बायाएगा तो हम कहेंगे भाई हम पूरे 1000 turn करने current कितनी flow करते हैं यह भी कर सकते हैं यानि कुल मिला करके यह कई आंसर इसके हो सकते हैं आपको N और I ऐसा अर्जिस करेंगे कि I 15 से ज्यादा नहों N 1000 से ज्यादा नहों और multiply 8000 से ज्यादा नहों तो ऐसा आप arrangement कर सकते हैं कि number of transfer का अर्जिस करें कि दोनों का multiply 8000 से ज्यादा नहों एप्रॉक्सिमेट ठीक है और N इससे ज्यादा नहों इससे ज्यादा नहों इसके बीच में आप कोई value ले सकते हैं तो काफी sufficient magnetic field वो खुद create कर देगा नहीं समझी एक्चुली magnetic field create कैसे होता है किसी भी atom में electron random motion करते हैं जब उस atom को आप magnetic field में रखते हैं तो वो magnetic field की direction में align हो जाते हैं अब माले किसी भी substance में 1000 atoms हैं अब अगर 1000 atoms align हो जाएं magnetic field action में तो highly magnetized हो गया ठीक है अब substance खुद magnetized हो गया plus coil में magnetic field current flow हो रही है उसका खुद का magnetic field है तो अपने आप magnetic field कैसा हो जाएगा हाई हो जाएगा तो वो कह रहे हैं कोर के अंदर फिरो magnetic substance नहीं है मतलब वो जो substance रखा हुआ है वो कोई magnetic field create नहीं हो रहा है कर रहा है केवल current की वज़े से वहां पर magnetic field है नहीं समझे तो यह वो कहना चाहते हैं ठीक है